Exampur चैनल पे। तो जितने बच्चे भाई जल्दी से आ जाइए इसके कुछ सेशन में आज होने वाले बेहतरीन क्वेश्चंस, और क्वेश्चन से एक आपने देख भी लिया होगा तो मुझे लगता है कुछ लोग जल्दी से क्वेश्चंस के आंसर पे फोकस हो रहे होंगे। कोई बात नहीं, बहुत से क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन तुम देख के जल्दी आंसर दे सकते हो, पर बाकी क्वेश्चनों का क्या भैया। तो जितने लोग हैं जल्दी से आ जाइए। और आज मैं खुशखबरी भी देने वाला हूं, और जब मैं कभी एक्साइटेड होता हूँ किसी सेशंस को लेकर तो समझ जाइए कुछ आपके लिए बेहतरीन है जो मेरे पास है, पर अभी नहीं बताऊंगा। पहले एक काम कीजिए, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। और सही बता रहा हूं कि दिवाली आने वाली है भैया, ठीक है, दिवाली आने वाली है। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस फेस्टिवल या त्योहार को लेके, क्योंकि ये त्योहार ऐसा है कि जो आपके जीवन में क्या करता है, ढेर सारे खुशियां, प्रकाश और कह सकते हैं उल्लास ले आता है, ठीक है ना। तो ये मेरे फेवरेट त्योहारों में से एक है और मैं इस बार चाहूंगा कि ये त्योहार आप सभी के लिए कुछ बेहतरीन जीवन में लाए। तो ये तभी हो सकता है जब हम कुछ बेहतरीन प्रयास करें, और बेहतरीन प्रयास के लिए मैं आपको यही चीज कहूंगा कि आपको क्या करना चाहिए, सिंपल सी बात है, थोड़ा सेशन को दिल से लाइक और शेयर कर देना चाहिए। चलो भैया, कई लोगों को सुनने में दिक्कत हो जाती है तो माइक लगा लिया जाए थोड़ा गर्दन के पास है। कई हमारे बच्चे हैं बहुत परेशान रहते हैं, सर माइक नहीं दिख रहा है इसलिए हमें सुनाई नहीं दे रहा है। तो चलो हमने माइक लगा लिया मेरे बच्चे, ठीक है ना। तो चलिए हमने क्या कर दिया, माइक को लगा लिया। अब हम क्या करेंगे, सेशन को स्टार्ट करने की जो भी कोशिश करते हैं। तो एक बार जितने बच्चे हैं सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, कि कई बार बच्चों तक क्या पड़ती है, जो भी क्लास की नोटिफिकेशन नहीं जा पाती है, जिससे वो नहीं आ पाते। तो भैया लाइक और शेयर करोगे तो कहीं ना कहीं से आ जाएंगे। और आज भैया मैं किसी का नाम वो नहीं लूंगा, सही बता रहा हूँ, हाँ? एक का नाम लो तो दूसरा मुंह फुला लेता, मेरा नाम नहीं लिया, मैं ही मतलब खराब था, सेशन में हम ना दिख रहे हैं, तो भैया हम नाम होने लेंगे। चलो आओ, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के पहले जो भी क्वेश्चन से इस सेशन की बेहतरीन स्टार्टिंग करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखना तो भैया थोड़ा सा जल्दी से। पहला क्वेश्चन है मेरे बच्चे, the permanent hardness of water appears due to, मतलब कह सकते हैं पानी की स्थायी कठोरता किसके कारण प्रकट होती है। बताइए, पानी की जो स्थायी कठोरता है या कह सकते हैं परमानेंट हार्डनेस किसकी वजह से होगी। Carbonates of calcium and magnesium, bicarbonates of calcium and magnesium, C option है chloride and sulphate of calcium and magnesium, और डी यदि बात करें नॉन ऑफ द अबव। चलिए मैं किनारे हो जाता हूं, नहीं तो कुछ बच्चे अभी शैतान बच्चे चिल्लाएंगे, सर किनारे क्यों नहीं हट जाते हो, हैं? तो हट गया भैया, देखो अब तो देखो आंसर बताओ क्या हो सकता है इसका आंसर, जल्दी से आंसर बताइए। मैं जल्दी से जल्दी सोच रहा हूं, आंसर बताइए जल्दी जल्दी क्वेश्चंस आपके किए जाएं।
चलिए जल्दी से क्वेश्चंस के आंसर बताइए जिससे मजा आ जाए इस सेशन में थोड़ा सा, ठीक है? कोई नहीं बताएगा? चलो भैया आज तो मेरा मन दुखी कर रहे हो तुम लोग, चलो अब क्या कर सकते, छोटे बच्चे हो, कुछ कह भी तो नहीं सकते ना, है? नाराज हो जाओगे। आओ तो पहली बात तो देखो भाई, हार्ड वाटर सॉफ्ट वाटर क्या होता है? हार्ड वाटर वो होता है मेरे बच्चे जिसमें यदि बात की जाए, हार्ड वाटर वो होता है जिसके बारे में कहा जाता है कि भैया वो क्या होता है, पांच साबुन के साथ या सोप के साथ, मतलब अच्छा फ्रोथ या झाग नहीं देता। और सॉफ्ट और सॉफ्ट वाटर वो होता है कि जो कह सकते हैं, सॉफ्ट वाटर वो होता है जो सोप या कह सकते हैं डिटर्जेंट के साथ अच्छा फ्रोथ या झाग देता है। तो भैया देखो जो हार्ड वाटर होगा, परमानेंट हार्डनेस होती है जल की, वो किसकी किसकी वजह से होती है? मैग्नीशियम और क्लोराइड। क्लोराइड के लिए ये सिंबल, सल्फेट के लिए SO4 double minus. तो मेरे बच्चे जो कह सकते हैं क्या, कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो क्लोराइड और सल्फेट होते हैं मेरे बच्चे, ये क्या होते हैं? ये जल की स्थायी कठोरता के लिए जिम्मेदार। परंतु यदि मान लीजिए कह सकते हैं पानी में कैल्शियम और मैग्नीशियम की यदि बात की जाए बाइकार्बोनेट्स हैं, तब ये कौन सी होगी? इसकी वजह से यदि बात की जाए मेरे बच्चे टेम्प्रोरी, टेम्प्रोरी हार्डनेस होगी, ठीक है ना, या मेरे बच्चे कह सकते हैं अस्थायी कठोरता। और अस्थायी यदि बात की जाए मेरे बच्चे जो कठोरता होती है ये क्या सिर्फ बॉयल करने से पानी दूर हो जाती है, पर जब परमानेंट हार्डनेस होगी तो ना मेरे बच्चे। इसके लिए आपको कई मेथड जैसे आपके परम्यूटेड विधि का यूज करना पड़ेगा, जियोलाइट्स केमिकल यूज करना पड़ सकता है। इसके अलावा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ आपको पानी बॉयल करना पड़ेगा परमानेंट हार्डनेस दूर करने के लिए। तो चलें आगे, चलिए अगला, in which of the following carbon is not present, इनमें से कौन है जिसमें देखा था क्या निम्नलिखित में से किसमें कार्बन मौजूद नहीं होता? ये आपके पास ऑप्शंस हैं, ठीक है ना, आप चाहे तो भाई फिफ्टी फिफ्टी लाइफ लाइन का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और जल्दी से बताइए इनमें से यदि बात की जाए किसमें यदि बात की जाए कार्बन नहीं पाया जाता? Diamond, graphite, coal, none of the, इनमें से कोई नहीं।
इनमें से किसमें कर सकते हैं क्या कार्बन प्रेजेंट नहीं होता? तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए इनमें से किसमें कार्बन प्रेजेंट नहीं होता, तो ये कौन सा होगा? नॉन एट द अबव, उपरोक्त में से जो भी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि देखो डायमंड में तो कार्बन है, ग्रेफाइट में भी है, इसके बाद यदि बात की जाए कोल या कोयला इसमें भी है। कैसे पता चलेगा मेरे बच्चे? इन सभी को जलाने के बाद, इन सभी को यदि बात की जाए क्या ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब आप जलाओगे तो मेरे बच्चे क्या होगी, एक गैस उत्पन्न होगी। मान लीजिए हमें नहीं पता कौन सी गैस है, यदि इस गैस को क्या करो, फ्लो कराओ, प्रवाहित करो, किसमें, चूने के पानी में। यदि चूने के पानी में प्रवाहित करने पे चूने का पानी में निर्माण होता है, फॉर्मेशन होता है किसका, तो मेरे बच्चे कह सकते हैं कैल्शियम क्लोराइड का। यदि कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मेशन होता है, कैल्शियम सॉरी क्लोराइड नहीं मेरे बच्चे, कैल्शियम कार्बोनेट का, और चूने का पानी, चूने का पानी कैसा हो जाएगा, मिल्की व्हाइट या कह सकते हैं दुधिया हो जाए, तो समझ जाना कि जो भी पदार्थ है उसमें कार्बन मौजूद है। तो कार्बन की उपस्थिति पता करने का ये तरीका मेरे तरफ से याद रखिएगा। चलें चलो, और देख लो भैया क्वेश्चंस की कमी नहीं है, बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। 133 क्वेश्चन है, हल्के में मत लेना। आज पूरी व्यवस्था करके ले आया हूं और इसीलिए कह रहे हैं जल्दी जल्दी थोड़ा सा चलोगे तो फिर मजा आ जाएगा, सही बता रहा हूं। और धीरे धीरे चलोगे बाबूजी फिर मजा नहीं आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ तो देख लो 133 क्वेश्चन है, पूरे मजा आएंगे इसमें आज। The heavy water is the type of, heavy water यदि बात की जाए किस तरह ये क्या होता है, एज ए कूलेंट काम करता है, मॉडरेटर, ये कह सकते हैं मॉडरेटर के मेरे बच्चे हिंदी होती है क्या, मंदक की तरह काम करता है, या कह सकते हैं और या कह सकते हैं मेरे बच्चे क्या अयस्क की तरह काम करता है, फ्यूल या कह सकते हैं ईंधन की तरह काम करता है। तो ये बताइए मेरे बच्चे यदि कह सकते हैं क्या, कौन ये जो आपका कह सकते हैं हैवी वाटर है, भारी जल, ये किस तरह से काम करेगा, जल्दी से बताइए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, चलिए मैं बताता हूं। आप सभी ने सुन रखा होगा हैवी वाटर का जो भी फॉर्मूला है वो क्या होता है, डी टू ओ, या मेरे बच्चे इसे क्या कह सकते हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों में ड्यूट्रियम ऑक्साइड बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, ड्यूट्रियम आपका ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। जहां डी क्या है आपका हैवी हाइड्रोजन है, भारी आपका हाइड्रोजन है। भारी हाइड्रोजन की जब ऑक्सीजन से रिएक्शन होती है तो ड्यूट्रियम ऑक्साइड बनता है मेरे बच्चे। क्या बनता है, ड्यूट्रियम आपका ऑक्साइड जो भी बनता है। अब देखो ड्यूट्रियम जो ऑक्साइड है इसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर या सबसे बड़ा उत्पादक देश यदि बात की जाए कोई और नहीं है बल्कि हमारा भारतवर्ष है। ड्यूटियम ऑक्साइड की यदि बात की जाए सबसे बड़ा प्रोड्यूसर, सबसे बड़ा उत्पादक कौन है, मेरा भारतवर्ष है, ठीक है। और यदि बात की जाती है ड्यूटियम ऑक्साइड आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में, ठीक है ना, मतलब कह सकते हैं कि परमाणु नाभिकीय संयंत्र में किस तरह काम करता है, मॉडरेटर या मंदक। मंदक का मतलब क्या है मेरे बच्चे, यहां से देखो भैया तेजी से क्या न्यूट्रॉन एकदम भागे जा रहा है, ये तेजी से न्यूट्रॉन भागे जा रहा है, परंतु जैसे मॉडरेटर या मंदक की परत से ये जाता है, संपर्क में आता है, इसकी जो भी कह सकते हैं स्पीड या चाल को ये क्या कर देता है, ये कम कर देता है। ये क्या करता है, चाल को कम कर देता है, मतलब उसकी चाल को धीमे कर देता है, इसलिए इसका नाम मॉडरेटर या मंदक के रूप में यूज होगा। ये कौन, ड्यूटियम ऑक्साइड, ठीक है। चले अगला यदि बात की जाए क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे यदि बात करें फोर्थ या चौथे नंबर का question, in all bio compounds the most necessary fundamental element, सभी जैव यौगिकों में सबसे आवश्यक मौलिक तत्व कौन सा है? नाइट्रोजन है, कार्बन है, सल्फर है, कौन सा हो सकता है बताइए। जितने भी आपके कह सकते हैं क्या आपके जैव यौगिक हैं, ठीक है ना, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट यदि बात की जाए कौन सा हो सकता है?
बताइए सबसे इंपॉर्टेंट। तो मेरे बच्चे जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कोई और नहीं हो सकता है कि भैया इसको रहना जरूरी है, ये कौन सा कर सकते हैं, कार्बन आपका सबसे ज्यादा आपके कर सकते हैं नेसेसरी या जरूरी एलिमेंट या तत्व है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे कौन सा कर सकते हैं, फिफ्थ या पांचवें नंबर का जो भी क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन है मेरे बच्चे, which of the following is the most hard. इनमें से यदि बात की जाए सबसे ज्यादा जो हार्ड सब्सटेंस होगा, इनमें से सबसे ज्यादा हार्ड सब्सटेंस या पदार्थ आपका कौन सा हो सकता है। पहला है डायमंड, दूसरा है ग्लास कांच, तीसरा है क्वार्ट्ज, चौथा यदि बात कर सकते हैं प्लेटिनम। इनमें से सबसे ज्यादा हार्ड या कठोर मेरे बच्चे क्या हो सकता है, जल्दी से बताइए। ये तो बहुत इजी है, अब इसमें भी सोचना पड़ेगा। बताइए इनमें से सबसे ज्यादा कठोर कौन सा है? कोई आइडिया, कोई विचार आप सभी के, देवताओं को, देवियों को? इनमें से बात की जाए सबसे ज्यादा हार्ड या कठोर, अरे भैया बचपन से पढ़ते आ रहा हो, एक ही चीज है, हीरा जो सदा के लिए। तो मेरे बच्चे यहाँ पे यदि बात कर सकते हैं डायमंड जो हीरा है, ये सबसे हार्डेस्ट या सबसे कठोर पदार्थ आपका होगा। अगला, the the percentage of content of carbon is more than other coal is. इनमें से जितने भी कोयले की प्रजाति इनमें सबसे ज्यादा यदि बात की जाए क्या कार्बन का परसेंटेज किसमें सबसे ज्यादा होगा? कोयले के जितने भी प्रजाति इनमें सबसे ज्यादा यदि बात करूं कि कोई कह सकते हैं क्या कार्बन का जो परसेंटेज है सब में सबसे ज्यादा किसमें हो सकता है, सोचिए। बिटुमिनस, लिग्नाइट, पेट, एंथ्रासाइट। फिर मैं रिपीट करता हूं, ये कोयले की चार प्रजातियां दी गई हैं, इनमें सबसे ज्यादा कार्बन की प्रतिशत मात्रा यदि बात की जाए किसमें सबसे ज्यादा आपका हो सकता है। कोई आंसर, कोई विचार जल्दी बताएं, लेट ना करें।
ठीक है, चलिए बता दूं या ना बताऊं? चलो भैया बता देता हूं। तो सुनिए मेरे बच्चे, यदि बात की जाए सबसे ज्यादा कार्बन का जो परसेंटेज है ये मेरे बच्चे यदि बात की जाए किसमें हो सकता है, तो सुनिए ध्यान से। ये बिटुमिनस है भैया, ये लिग्नाइट है, ये पिट है। ये मेरे बच्चे यदि बात की जाए ए, यहां पे यदि बात की जाए एक क्रम लगा लीजिए, ए बी एल पी, देखो एक क्रम में है, देख रहे हो, ए के बाद क्या आता है बी, बस। तो मेरे बच्चे यहां पे यदि बात की जाए तो क्या 82, यहां पे क्या कर सकते हो 85 टू 90 परसेंट, बस। इसमें कितना 80 टू 85 परसेंट, इसमें कितना 70, ये कर सकते हैं 75 परसेंट, ठीक है, 75 टू 80। और इसमें भैया बहुत खराब स्थिति है, तो ये 50 से 65 परसेंट आपका कार्बन होता है। ये सब मैंने प्रतिशत लिखा। तो भैया देखो वो जो भी कर सकते हैं क्या अल्फाबेट्स आपने क्या होंगे पढ़े होंगे, अल्फाबेट्स जब आपने पढ़े हैं तो भैया पता ही होगा, ठीक है। तो भैया क्या कर सकते हैं, सबसे ज्यादा कार्बन का जो परसेंटेज है ये किसमें होगा मेरे बच्चे, ये एंथ्रासाइट में। कोयले की सबसे बेहतरीन जो आपकी स्पीसीज या प्रजाति है ये भी कोई और नहीं है बल्कि क्या नाम है इसका, एंथ्रासाइट। और सबसे घटिया या कह सकते हैं चीपेस्ट, सबसे घटिया यदि बात की जाए कोयले की जो प्रजाति है या जो मेरे बच्चे कह सकते हैं स्पीसीज, इनमें से यदि बात की जाए तो वो कोई और नहीं हो सकती बल्कि कौन, ये मेरे बच्चे यदि बात कर सकते तो कौन होगी आपका पिट सबसे घटिया होगा, ठीक है। दूसरी चीज, ये जो आपका लिग्नाइट है मेरे बच्चे, लिग्नाइट के बारे में मेरे बच्चे क्या बोला जाता है, लिग्नाइट को बोला जाता है मेरे बच्चे क्या, ब्राउन कोल बोला जाता है। क्या लिग्नाइट को यदि बात की जाए ब्राउन कोल बोला जाता है, ठीक है, या इसे कह सकते हैं भूरा कोयला, इसको क्या कह सकते हैं, भूरा कोयला आपका कहा जाता है। तो भैया अक्सर जहां पे कोयले जो भी मालगाड़ी जैसे रुकती हैं, ठीक है ना, तो भैया आपने देखा होगा कुछ वहां पे जहां पे कोयले उत, मतलब उतारे जाते हैं मालगाड़ी से, वहां पे देखा होगा कुछ पत्थर ब्राउन या भूरे रंग के कोयले में होते, सॉरी ये भूरे रंग के पत्थर जो जैसे दिखाई देते हैं ये कोई और नहीं है बल्कि ब्राउन कोल है, भूरा कोयला है।
बिटुमिनस यदि बात की जाए तो सबसे ज्यादा कोयला की प्रजाति जो आसानी से आपको देखने को मिलती है आपके मार्केट में तमाम जगह, ये कोई और नहीं है बल्कि ये कह सकते हैं बिटुमिनस है। और ये जो पिट है कोयला, इसे प्रेस करने वाले जो भैया हैं, ठीक है, जो प्रेस करते हैं कपड़े का, जो प्रेस करते कपड़े जो प्रेस करते हैं, उनके पास यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे उनके पास यही वाला कोयला आपको मिलेगा, पिट, जिसे लकड़ी का कोयला भी कहा जाता है। तो इसमें कार्बन की प्रतिशत कम होती है, इसलिए इसका कैलोरीफिक मान, उष्मीय मान कम होता है। चले आगे। तो भैया आज थोड़ा सा एक्सप्लेन करते चल रहा हूं कि थोड़ा सा मजा आ जाए, समा जो भी बंध जाए, हैं, क्योंकि बच्चे कहते हैं जल्दी जल्दी आप करा देते हो, हैं, थोड़ा धीरे धीरे कराया करो। तो हमने कहा कि चलो भाई ठीक है, धीरे धीरे करा दिया जाए, काहे को बच्चों को परेशान किया जाए। चलिए अगला है the ordinary and general type of coke is. सामान्य, सामान्य ऑर्डिनरी मतलब कर सकते हैं क्या, तो ये कर सकते हैं ऑर्डिनरी एंड जनरल मतलब साधारण टाइप का कोक इनमें से कौन है। साधारण टाइप का मतलब जो भी कोक नहीं है मेरे बच्चे, ये मेरे बच्चे थोड़ा सा हमारे एडिटर थोड़े ओल्ड एज हैं तो गलती कर देते, कोल है। साधारण इसमें से कोयला कौन सा है, मतलब जो आसानी से आपको मिल सके आसानी से। साधारण मतलब ऑर्डिनरी मतलब कर सकते हैं, ऑर्डिनरी मतलब ऑर्डिनरी मतलब एकदम सिंपल, जनरल मतलब साधारण टाइप का। तो इनमें सबसे सिंपल या साधारण कोयला कौन सा है? समझदार के लिए इशारा काफी है। सबसे कह सकते हैं क्या सिंपल या साधारण कोयला कौन सा हो सकता है, जल्दी से बताइए। इनमें से कौन सी कोयले की स्पीशीज मतलब नॉर्मल या सामान्य होगी, जल्दी से। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए कोयले की, जो इसमें जो पिट है ये क्या होगी, सबसे साधारण सबसे सिंपल होगी, ठीक है। क्यों भैया, देखो सिंपल सी बात है, इसमें कार्बन का परसेंटेज कम है, सस्ता है तो साधारण है, ठीक है। और बिटुमिनस का मैं बता ही चुका हूं, सबसे आसानी से मिलने वाला कोयला यही है। Question number eight, the polluted gas emitted from the vehicle is mainly, मतलब यदि बात की जाए कि जो वाहन है इनमें से प्रदूषित मतलब वातावरण को प्रदूषित करने वाली गैस कौन सी निकलेगी, carbon dioxide, carbon monoxide, marsh gas, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर यदि बात करें एट्थ या आठवें नंबर का क्वेश्चन, वाहनों से यदि बात की जाए इनमें से कौन सा गैस जो वातावरण को प्रदूषित करती है निकलती है।
बताइए जल्दी से आंसर। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए तो देखो भैया वाहनों से क्या, यहां पे यदि बात की जाए तो क्या कर सकते हैं, जो सबसे जहरीली गैस जो इमिटेड होती है, निकलती है, कौन सी कर सकते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड भी यदि बात की जाए तो जहरीली है, पर हम तो कह सकते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है, ये सबसे ज्यादा जहरीली है। क्यों? क्योंकि ये जो गैस है मेरे बच्चे सीधे आपके किससे, सीधे यदि बात की जाए तो आपके हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड हो जाएगा, जिससे शरीर में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन क्या होगा, खराब होगा। हीमोग्लोबिन का ट्रांसपोर्टेशन यदि मान लीजिए कर सकते हैं खराब होगा तो इससे क्या होगा सकता है, जो पर्सन है उसे क्या सकते हैं ब्रीदिंग में दिक्कत होगी और उसकी डेथ हो सकती है। चलें next, which of the following gas pollutes the most of the air? इनमें से यदि बात की जाए कौन सी गैस सबसे ज्यादा वायु को क्या कर सकती है, प्रदूषित कर सकती है, जल्दी से बताइए। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, यदि बात कर सकते हैं सल्फर डाइऑक्साइड। मैं किनारे इसलिए हो गया भैया कि भाई कहोगे कि सर दिखता ही नहीं है, आप खड़े हो जाते हो। बताइए, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide. ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, निम्नलिखित में से कौन सी गैस हवा को सबसे अधिक यदि बात की जाए प्रदूषित करेगी, उसका नाम बताइए। कोई आंसर किसी के? कंफ्यूजन हो रहा है ना कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड में।
भैया यदि बात की जाए इस क्वेश्चंस में क्या कह सकते हैं, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, ये तीनों के तीनों यदि बात की जाए जो गैसेस हैं, ठीक है ना, इनमें सबसे ज्यादा यदि बात कर सकते हैं कि पॉल्यूशन क्रिएट करता है कौन सा, इसमें कर सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, परंतु सबसे ज्यादा जहरीला कौन है, तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड। चले आइए बात की जाए ड्राई आइस इज, यदि बात की जाए जो सूखी बर्फ होती है ये क्या होती है, जो ड्राई आइस है ये मतलब कर सकते हैं सूखी बर्फ क्या होती है, सॉलिड वाटर ठोस जल, सॉलिड CO2 ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, डिहाइड्रेटेड आइस मतलब निर्जल जो भी कर सकते हैं बर्फ, सॉलिड H2O2 मतलब कर सकते हैं ठोस हाइड्रोजन परऑक्साइड। क्या होना चाहिए सोचिए, बहुत बार मैंने बता चुका है कि भाई किसको ड्राई आइस या शुष्क बर्फ को लेके, तो बताइए इनमें से क्या हो सकता है। चलिए बता ही देता हूं मेरे बच्चे। यदि बात की जाए जो ड्राई आइस है, ठीक है ना, ये एक्चुअल में यदि बात की बना किस किस गैस से, कार्बन डाइऑक्साइड गैस से। कार्बन डाइऑक्साइड गैस से ये क्या बना हुआ है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है जब क्या होती है, फ्रीज होती है, मतलब ठंडी होती है, तो ये किसमें बदल जाती है, ये मेरे बच्चे ड्राई आइस में, या कह सकते हैं शुष्क बर्फ में बदल जाती है, ठीक है ना, शुष्क बर्फ। तो शुष्क बर्फ ये एक्चुअल में यदि बात कर सकते हैं तो ये क्या होती है, ड्राई आइस होती है। शुष्क बर्फ क्या होती है, एक्चुअल में कार्बन डाइऑक्साइड है। शुष्क बर्फ और यदि नॉर्मल जो आइस है इनमें क्या अंतर हो सकता है, तो मेरे बच्चे यदि मान लीजिए एक हाथ में ड्राई आइस लीजिए, दूसरे में पानी से बनी बर्फ लीजिए, पानी से बर्फ बनी बर्फ यदि पिघलेगी तो भैया हाथ गीला होगा, जबकि ड्राई आइस यदि को गर्म करेंगे तो सीधे ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस में बदलेगा, सिंपल सी बात, ठीक है। तो चलें, तो ये सॉलिड CO2। और दूसरा यदि बात की जाए इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है, एक और ड्राई कोल्ड भी होता है। इसका दूसरा नाम यदि बात कर सकते हैं तो क्या होता है, ड्राई कोल्ड भी इसे कहते हैं। किसको, ड्राई आइस का कह सकते हैं क्या, कमर्शियल नेम ड्राई कोल्ड होता है। और जनरली इसका क्या होता है, बायोलॉजिकल जो सैंपल्स हैं जैसे ब्लड हो गया, आपके शरीर का कोई टिश्यू या उत्तक हो गया, उसको कंजर्व करके कहीं ले जाना हो, चार पांच घंटे की जर्नी हो, खराब ना हो, तो भैया इसके लिए इसका यूज कर सकते हैं। जो भी वैक्सीन्स हैं उसको यदि मान लीजिए हमें कहीं ट्रांसपोर्टेशन करना है एक जगह से दूसरे जगह, तो भी हम क्या करेंगे, उसको ड्राई आइस में रखेंगे, कभी भी ये पानी वाली बर्फ में नहीं रखेंगे, क्योंकि पानी वाली बर्फ जब पिघलेगी तो नमी होगी, नमी होगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
अगला मेरे बच्चे यदि बात की जाए quartz is the compound of, जो क्वार्ट्ज होता है इनमें से किसका बना होता है? कैल्शियम सिलिकेट, कैल्शियम आपके sulphate, sodium sulphate, sodium silicate. जो क्वार्ट्ज नाम का यदि बात की जाए कि ये केमिकल या रसायन होता है, ये यदि बात की जाए किसका बनेगा, और क्वार्ट्ज के बने होते कौन? जैसे लेबोरेटरी में आपके कर सकते हैं छोटे छोटे पीपेट्स होते हैं, ठीक है ना। क्वार्ट्ज के मतलब लेबोरेटरी जो कर सकते हैं, मतलब थोड़े से अच्छे क्वालिटी के लेबोरेटरी में जो कर सकते हैं इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ठीक है ना। एक इस तरह का होता है पीपेट इसे बोलते हैं, इसे यदि मान लीजिए कर सकते हैं क्यूवेट कुछ करके बोलते हैं, ये ऐसे, तो ये क्या होता है ऐसे करके छोटा सा होता है, ठीक है ना। इसमें कोई सैंपल्स रखे जाते हैं स्पेसिफिकली, तो ये क्वार्ट्ज का बना होता है। और इसमें क्या किया जाता है, बायोलॉजिकल सैंपल्स को रख के उन पर तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं। तो ये छोटे छोटे जो क्यूपेट्स होते हैं ये क्वार्ट्ज के बने होते हैं। तो क्वार्ट्ज यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे क्या है, क्वार्ट्ज यदि बात करें तो ये किसका बना है, कैल्शियम सिलिकेट जो भी आपका कंपाउंड है इसका आपका बना होगा, ठीक है। एक मिनट, और यहां पे यदि बात की जाए तो देखो भैया, यदि बात की जाए कि जो एयर पॉल्यूशन है, एयर पॉल्यूशन को सब मतलब कर सकते हैं, वायु को सबसे ज्यादा गैस को प्रदूषित करती है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड। परंतु यही था कि भाई तो वाहनों से निकलने वाली गैस थी ये कार्बन मोनोऑक्साइड, याद रखना, कंफ्यूजन जरा से भी मत करना, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला देखो भैया आ गई। मैंने कहा था ना कि भैया आज तुम्हें कुछ सरप्राइज दूंगा बेहतरीन, पर यह सरप्राइज ज्यादा दिन तक नहीं है और ये बहुत बड़ा सरप्राइज है। हमने कहा था ना कि Exampur है भैया, Exampur है, कुछ देने का कर सकते हैं कि जो दिल लगी कर सकते हैं, दिलेरी है ना वो बस Exampur के पास है, बाकी कोई देर हो नहीं सकता। तो सुनिए मेरी बात, बात की जाए कि इस दिवाली सिलेक्शन के साथ दीजिए अपने परिवार को खुशियों की सौगात, और इसमें क्लिक करना क्या, अभी इनरोल कर लें और Exampur के कोर्सेज पे ये पाए क्या आपको मिलेगा 75% का फ्लैट डिस्काउंट। देखो फिर आगे ना देखो ऑफर, तो भैया देखो Exampur है बच्चों के लिए हमेशा सोचता है, ठीक है ना। Exampur का पर्पस कभी नहीं रहा कि भैया बच्चों से पैसे ऐंठे जाए या आप मतलब इनके ये बिजनेस बना ले। हमने बस एक कर सकते हैं क्रांतिकारी मसाल उठाई है और जिसका एक ही पर्पस है कि हम बच्चों के क्या जो भी उज्जवल भविष्य के लिए जितना बेहतरीन हो सके करें। और इसी में देखो फिर आ गया कौन सा 75% का ऑफर। बताओ यार, सेवेंटी पच्चीस परसेंट हम ले रहे हैं और 25% भी यदि मान लीजिए हम नहीं ले मेरे बच्चे, तो ये जो सिस्टम आपको इतनी चीजें दे रहे हैं हम कहाँ से देंगे।
ठीक है ना। आपसे ये कह सकते हो गुरु दक्षिणा लेते हैं, या आपसे ये छोटी सी कह सकते हैं धनराशि जो लेते हैं, इसी से न जाने कितने जो परिवार हैं वो क्या हो रहा है Exampur के साथ जुड़े हुए हैं, जो दिन रात आपके साथ क्या आपके लिए ए, दिन रात एक किए हुए हैं। तो बस यही है, एक छोटी सी चीज हम आपसे लेते हैं इस क्रांतिकारी परिवर्तन। हो सकता है यदि आप सभी का यदि इसी तरह सहयोग रहा, प्यार हमारे साथ बना रहा, तो ये भी हो सकता है Exampur अभी 75 दिख रहा है, हो सकता है 90% भी डिस्काउंट कभी देने लगे, क्योंकि भाई हमारा पर्पज ये नहीं है कि हम करोड़पति हो जाएं। अध्यापक की गरिमा बस इसी में है कि उसके बच्चे सफल हों, बच्चे अच्छी जिंदगी जिएं। अध्यापक की गरिमा कहीं इस तरह की नहीं है कि वो कह सकते हैं एक लग्जरी लाइफ जिए, और जो अध्यापक एक लग्जरी या आलीशान जीवन जिएगा वो कभी अपने बच्चों के लिए कठोर परिश्रम नहीं कर सकता। ऐसा मेरा मानना है और Exampur का भी मानना है, ठीक है। तो भैया फ्लैट ये जो कर सकते हैं 75% का डिस्काउंट लेने के लिए करना क्या होगा, तो आपको एक बेहतरीन कोड यूज करना पड़ेगा, दिवाली 75 कोड यूज करके आप Exampur के जितने भी कोर्सेज, चाहे डिफेंस के हों, चाहे आप Techpur के टेक्निकल कोर्सेज हों, चाहे टीचिंग के, पर टीचिंग का यदि बात की जाए एक कोर्स जो आधार बैच है सुपर टेट एमसीक्यू का, उस पर ये लागू नहीं होगा, क्योंकि खुद ही भैया एक सौ इक्यावन रुपया, उसमें से भी तुम 175 ले लोगे यार, तो यार बड़ी खराब बात है। उसमें नहीं, बाकी जो कोर्सेज इसके अलावा जो चल रहे हैं उस पर मिलेगा आपको। बढ़िया है ना ऑफर? पर ये ऑफर ज्यादा दिन नहीं है भैया, ये ऑफर यदि बात की जाए, ये ऑफर कोड वैलिड होगा, ये कह सकते हैं कि मात्र 27 अक्टूबर, ध्यान से सुन लीजिए, ये जो ऑफर होगा मात्र यदि बात की जाए 27 अक्टूबर, या कह सकते हैं मेरे बच्चे 27 अक्टूबर तक ये ऑफर ये रहेगा, देख लीजिए ध्यान से। और ये जो भी ऑफर के तहत यदि कोई भी कोर्स लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको एक काम करना पड़ेगा। वो काम क्या करना पड़ेगा, थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए और ध्यान से सुनते हुए ये जान लीजिए, ये हमारा सबसे प्यारा एप्लीकेशन है Exampur ऑफिशियल। ये जिसके मोबाइल में नहीं है भैया, समझ लो कि मोबाइल का रहना बेकार है, सही बता रहा हूं, क्योंकि भैया ये जो चीज आपके सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है वही यदि आपके मोबाइल में नहीं है तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए तो बाकी रह के क्या फायदा, ये नहीं तो क्या फायदा। एक स्टूडेंट जिसे सिलेक्शन लेना है, जिसको बहुत सी चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, वही उसके मोबाइल में नहीं है, तो भैया ये शानदार ऐप जिसका नाम है Exampur ऑफिशियल ऐप, मेरे बच्चे जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया, मेरे बच्चे डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है ना। और सेशन ये मत सोचना कि भैया ये चीज बता रहा हूं तो भैया सेशन खत्म कर, नहीं, ठीक है। तो मेरे बच्चे क्या कीजिए, Exampur ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जिसमें आपको जॉब अलर्ट, मतलब जो भी एग्जाम्स होने वाले वो एग्जाम्स कब होंगे, नोटिफिकेशन कब आएगी, क्या उसके लिए रिक्वायरमेंट है, एडमिट कार्ड कब आएगा, कब उसमें देखा था क्या अलग अलग प्रोसेस होती है, सारी जानकारी इसमें जॉब अलर्ट्स में आपको वीडियो के थ्रू मिल जाएगी, ठीक है ना।
दूसरा स्ट्रक्चर्ड पेड कोर्स। तो मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो इसमें क्या है कि जो भी आप पेड कोर्स खरीदते हो किससे, Exampur से, तो मेरे बच्चे उसमें क्या होता है, कोर्स परचेज के साथ ही आपको एक बेहतरीन प्लान मिल जाता है कि भैया कब, मतलब किस जो सब्जेक्ट है, जो सब्जेक्ट आपके मतलब कोर्स में है, इनमें कब कौन सी क्लास चलेगी, कौन सा टॉपिक चलेगा, कौन टीचर पढ़ाएंगे, सब डिटेल। इसके अलावा यदि बात की जाए फ्री पीडीएफ, बच्चों को यही तो होता है, हैं सर फ्री क्या है, सबसे पहले जाते हैं फ्री। तो भैया फ्री यहाँ पे बहुत सी चीज़ों में से एक चीज़ ये भी है कि भैया देखो कई आपके अलग अलग सब्जेक्ट्स के जो सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स हैं, ठीक है ना, उनकी पीडीएफ भी यहाँ मिल जाएगी, कोई दिक्कत, अच्छा है ना। इसके अलावा कई बच्चे कहते हैं सर हम चाहते हैं ना दिन में कई बार क्यूज सॉल्व करें, ढेर सारे क्यूज मिल जाएंगे क्या? हाँ, ये भी समस्या मेरे बच्चे यहाँ दूर हो गई, अनलिमिटेड क्विज है, जितना चाहिए भैया क्विज लो, मतलब क्विज आपके सॉल्व कीजिए, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। हाँ, इसके बाद यदि बात की जाए फ्री प्रीवियस ईयर आपके सॉल्व आपके कर सकते क्वेश्चंस भी हैं यहाँ पे। मेरे बच्चे मतलब जिस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके पिछले सालों के कई आपके टेस्ट पेपर यहाँ पे पीडीएफ फाइल में मौजूद है। बताओ मजा आ गया ना। और दूसरी चीज यदि बात की जाती है यहाँ पे एक और चीज है क्या, यहाँ पे भैया all India scholarship test test भी होते हैं। अब मान लो यार ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट है, ठीक है, एक मिनट मेरे बच्चे, ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट है, आपने दिया और आप सॉरी और आप क्या के शुरुआत के फर्स्ट टॉप टेन में आ गए। टॉप टेन में भी आना आसान नहीं होता क्योंकि बहुत कंपटीटर, और आपने आया और आपके आने पे Exampur ने देखा कि ये बच्चा टैलेंटेड है और इसे सुविधाएं मिलनी चाहिए, तो हो सकता है आपको आर्थिक मदद मिल जाए टॉप टेन में आने पे, या हो सकता है कोई कोर्स आपको मिल जाए कि भाई ये बच्चे को कोर्स दे दिया जाए क्योंकि इस बच्चे ये इस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है, क्यों नहीं इस बच्चे को ये कोर्स दे दिया जाए जिससे इसका सिलेक्शन हो जाए। तो ये भी एक अच्छी सोच है और ये अच्छी सोच Exampur हमेशा रखता है। इसी वजह से हम आपके जो भी कर सकते हैं प्यार और सहयोग से तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और बच्चों के दिल में एक खास आज स्थान बना चुका है Exampur, ठीक है ना। तो प्यार बनाए रहिए, सहयोग बनाए रहिए और Exampur ऑफिशियल ऐप डाउनलोड किए रहिए। दूसरा, इस ऑफिशियल जो भी ऐप को डाउनलोड करने का कई लोग सोचते हैं कैसे डाउनलोड करें, तो भैया कुछ नहीं करना है, आपको प्ले स्टोर पहले ढूंढो अपने मोबाइल में। प्ले स्टोर में ढूंढने के बाद आपको क्या करनी है, Exampur सरकारी नौकरी प्रेप जो भी एप्लीकेशन है या Exampur ऑफिशियल जो भी क्या कीजिए सर्च कीजिए, फिर इंस्टॉल कर लीजिए, ओपन कर लीजिए। लेट्स रजिस्ट्रेशन मतलब पंजीकरण करने, पंजीकरण वाले जो भी स्टेप पे जाइए, यहाँ रजिस्ट्रेशन कीजिए और यहाँ सारी डिटेल्स जो आपकी मांगी जाती हैं, ठीक है ना, डेट ऑफ बर्थ, पापा का नाम, मम्मा का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल दीजिए, सब फ्री में मिलेगा।
तो भैया इससे अच्छा बेहतरीन ऐप कभी नहीं हो सकता स्टूडेंट्स के लिए। तो चलें हम अपने क्वेश्चन की तरफ। तो मेरा भैया पर्पज पूरा हुआ, आपको चीजें बता दिया, अब मुझे संतुष्टि हो गई। तो भैया देखो 27 अक्टूबर तक ये सिर्फ दिवाली बम्पर ऑफर आपके क्या ये है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यदि बात की जाए 12, the laughing gas utilise in the form of anaesthesia by the doctor is. इनमें से कौन सी गैस है जिसे लाफिंग गैस कहते हैं और जिसका उपयोग यदि बात करें डॉक्टर्स एनेस्थीसिया मतलब किसी को बेहोश करने में करते हैं। बताइए इनमें से किसका उपयोग डॉक्टर एनेस्थीसिया बेहोशी के लिए करते हैं। चलिए बताएं। तो देखो एक गैस है N2O, कौन सा? एक गैस है N2O जिसे कहते हैं नाइट्रस ऑक्साइड। ये इसका क्या किया जाता है एनेस्थीसिया के रूप में यूज। अब कौन सा फॉर्मूला? नाइट्रोजन का ये है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का ये है, तो बच्चा क्या ये, और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड फिर आ गया देखो। तो मेरे बच्चे ये सी नाइट्रस ऑक्साइड ये क्या लाफिंग गैस कही जाती है। अगला, the chemical substance which is easily soluble in water. इनमें से कौन सा कह सकते हैं सब्सटेंस या पदार्थ है जो इजीली यदि बात करें तो क्या बताइए इनमें से कौन? तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए इनमें से कौन सा अमोनिया जो है, अमोनिया आपकी गैस है जो इजीली कर सकते हैं बहुत अच्छे से, ये सॉल्युबल है किसमें? आपके वाटर में। ये क्या आता है वाटर में बहुत ज्यादा कर सकते हैं सॉल्युबल है, ठीक है ना। बाकी आपके कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन बहुत उतना नहीं, नाइट्रोजन बिल्कुल नहीं, हाँ आयोडीन भी घुल सकती है, पर इनमें सबसे अच्छा जो सॉल्युबल है मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो ये कौन सी अमोनिया आपकी गैस है, ठीक है। चलिए अगला, usually the coolant, usually the coolant which is used as a domestic coolant, इनमें से यदि बात की जाए किसका उपयोग यदि बात की जाए घरेलू शीतलक के रूप में किया जा सकता है, जो सेफ भी है और इससे ओजोन के लेयर को कोई हार्म नहीं पहुंचेगा। तो भैया किसका हम यूज कर सकते हैं, किसका यूज शीतलक की तरह करना सेफ होगा? तो मेरे बच्चे यहाँ पे देखो, नियॉन का तो भैया यूज होता नहीं, इनर्ट गैस है। नाइट्रोजन का यूज होता नहीं है। और बताइए यदि बात की जाए फ्रियॉन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, अमोनिया हो गया। क्वेश्चन नंबर यदि बात की जाए 14, तो बेटा देखो ये फ्रियॉन है जो सीएफसी का टाइप है। सीएफसी का टाइप मतलब इससे मेरे बच्चे क्या इसका फुल फॉर्म होता है, क्लोरोफ्लोरो कार्बन। ये क्या, क्लोरो फ्लोरो कार्बन का टाइप है। तो इससे मेरे बच्चे इसमें से क्या होती है, जो क्लोरीन निकलेगी ये ओजोन को लेयर को हार्म पहुंचाएगी। तो मेरे बच्चे यदि अमोनिया को हम कूलेंट के रूप में यूज करें तो ये ज्यादा अच्छा होगा और इससे ओजोन की लेयर को भी कोई असर नहीं। अगला, अगला टीयर गैस की यदि बात की जाए, tear gas is ammonia, chlorine, hydrogen chloride, hydrogen sulphide. इनमें से कौन सी गैस है जो आंसू उत्पन्न कर सकती है, या किस कौन सी गैस है जिसके संपर्क में आने के बाद आपके आंसू निकल सकते हैं? जल्दी से बताइए, इनमें से कौन सी गैस है जिसकी वजह से आपके आंसू आ सकते हैं? कभी हॉस्पिटल तुम लोग गए तो होंगे नहीं, नहीं गए हो ना? तो मेरे बच्चे हॉस्पिटल्स में क्या होता है, जैसे इवनिंग में और मॉर्निंग या दोपहर और शाम में एक गैस क्या कहते हैं छोड़ी जाती है, जिसके क्या हो सकते हैं जो भी जर्म्स हैं वो मर जाते हैं, परंतु इस गैस की वजह से आंखों से बड़े आंसू आते हैं और आंखों में अजीब सी जलन होती है, जैसे और कोई और नहीं है बल्कि ये कौन सी क्लोरीन आपकी गैस है जो आंसू उत्पन्न कर सकती है। ठीक है, Question number 16, which of the following is the most abundantly, abundantly occur element in the earth crust? इनमें से यदि बात की जाए अर्थ के कह सकते भूपट्टी में सबसे ज्यादा कौन सा एलिमेंट या तत्व पाया जाएगा? तो चलिए अर्थ की लेयर बना देता हूं। मेरे बच्चे यदि बात की जाए तो ये जो लेयर है सबसे ऊपर की, इसी को कहते हैं क्रस्ट, या मेरे बच्चे यदि कह सकते हैं इसे भूपर्टी कहते हैं।
इसे क्या कह सकते हैं? भूपर्टी कहते हैं। ठीक है, तो भैया भूपर्टी में यदि बात की जाए इनमें सबसे ज्यादा कौन सा एलिमेंट होगा? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, मैग्नीज, आप क्या कह सकते हैं सिलिकॉन। कौन सा एलिमेंट सबसे ज्यादा होगा? कोई आइडिया, कोई विचार? तो मेरे बच्चे यदि बात करें तो सबसे ज्यादा जो एलिमेंट या तत्व पाया जाएगा ये ऑक्सीजन होगा 46.6%। ये कौन सी ऑक्सीजन होगा 46.6% आपका सबसे ज्यादा। ठीक है, और यदि बात की जाए एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है? 21%। तो ये चीजें भूलिएगा मत। तो मेरे बच्चे 16 का क्या होगा? ए आंसर। ठीक है, अब कई देखो मन ही मन देखो यहाँ कुड़ रहे हैं, नाम नहीं ले रहे हैं, नहीं लूंगा आज। हम्म, चलो अब दिवाली के बाद ही नाम ली जाएगी। अगला, which of the following is the paramagnetic substance? इनमें से यदि बात की जाए कौन कह सकते हैं पैरामैग्नेटिक जो भी पदार्थ होता है। क्वेश्चन नंबर 17 या 17, इसे मेरे बच्चे बोल सकते हैं क्या अनुचुंबकत्व पदार्थ भी बोलते हैं। वे पदार्थ जो कह सकते हैं थोड़ा बहुत क्या मैग्नेटिक फील्ड की तरफ आकर्षित होते हैं, इन्हें कह सकते हैं अनुचुंबकत्व। अनु मतलब किसी चीज के दिशा की तरफ, चुंबकत्व मतलब चुंबकीय प्रॉपर्टी अट्रैक्ट करने की। तो इनमें से कौन सा है जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में आकर्षित हो सकता है? आयरन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। जल्दी से बताइए। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए इनमें से कौन सबसे अच्छा हो सकता है, तो क्या ये पैरामैग्नेटिक जो सब्सटेंस है इसमें कौन सा होगा? ऑक्सीजन सबसे बेस्ट ऑप्शन। अगला, ऑक्सीजन एंड ओजोन्स आर, मतलब जो ऑक्सीजन और एजोन्स, ओजोन, ओ, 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 ओजेन्स नहीं, ओजोन क्या है? पहला मेरे बच्चे एलोट्रोप्स अपरूप, चलिए हिंदी लिख देता हूं, एलोट्रोप्स अपरूप। आइसोटोप्स मेरे बच्चे कह सकते हैं समस्थानिक, समस्थानिक। आइसोमर्स, ठीक है ना, समावयवी। आइसोबार्स मतलब कह सकते हैं समदाबी। तो मेरे बच्चे देखो ऑक्सीजन का ये है और ओजोन का फार्मूला ये है।
ओजोन का ये है, ऑक्सीजन का यदि बात कर सकते हैं क्या ये है। तो देखिए यहां पे यदि बात की जाए दोनों में क्या एलिमेंट या तत्व कौन सा ऑक्सीजन है, तो ये मेरे बच्चे क्या कर सकते हैं एक दूसरे के एलोट्रॉप्स या अपरूप। जैसे कार्बन के अपरूप होते हैं, कार्बन के अपरूप जैसे कोयला हो गया, डायमंड हीरा हो गया, ग्रेफाइट हो गया, ये ऐसा। क्वेश्चन नंबर बात की जाए 19 नंबर का question, which of the following when passes through the alkaline solution of pyrogallol then ground nuts coloured solution is appeared. निम्नलिखित में से यदि बात की जाए पायरोगैलोल नाम का एक क्षारीय विलयन से यदि बात की जाए क्या चीज गुजरेगा कि मूंगफली के रंग का घोल बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर यदि बात की जाए 19 नंबर का क्वेश्चन, इनमें से कौन सी गैस जो भी प्रवाहित की जाए पायरोगैलोल के कह सकते अल्कलाइन विलयन या क्षारीय विलयन में, जिसमें कह सकते हैं जो आलमंड्स या बादाम होता है उस रंग का सॉल्यूशन आपका बन जाए। क्वेश्चन नंबर यदि बात कर सकते हैं 19 या 19 नंबर का, सोचिए oxygen, nitrogen, hydrogen, carbon dioxide. वैसे आपने सुना नहीं होगा तो गलतियां करोगे, मैं पहले बता देता हूं मेरे बच्चे ऑक्सीजन। अगला मेरे बच्चे, which of the following gas is directly respondent for the depletion of ozone layer? इनमें से कौन सी कर सकते हैं जो गैस है जो ओजोन की लेयर को क्या करती है, सीधे तौर पे क्या करती है, डैमेज करती है, क्षतिग्रस्त करती है। और यही वजह है कि अंटार्कटिका में क्या करते हैं, ये कह सकते हैं बहुत बड़ा होल बन गया था। होल बनने का मतलब ओजोन की लेयर वहां पे क्या पतली हो गई थी, ठीक है, ये नहीं था कि ओजोन की लेयर खत्म हो गई थी। इनमें से कौन सी गैस है जो ओजोन के लेयर को डायरेक्टली क्या है प्रत्यक्ष रूप से डैमेज करने के लिए उत्तरदायी? तो यहाँ पे कोई और नहीं, मैं पहले भी बता चुका हूं, सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और इसका क्लोरोफ्लोरोकार्बन का एक गैस है टाइप फ्रीऑन, जिसका हम कह सकते हैं रेफ्रिजरेटर और क्या एसी में यूज कर रहे थे, पर अब धीरे धीरे उसको कम किया जा रहा है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन, बहुत मस्त क्वेश्चन है भैया, मजा आ जाएगा। क्वेश्चन है मेरे बच्चे, which of the following gas is directly respondent for the acid rain in the atmosphere? इनमें से कौन सी गैस है जो क्या अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी है? ढूंढो तो भाई, CFC, chlorofluorocarbon, methane, ozone, sulphur dioxide. इनमें से कौन सी गैस है जो कह सकते हैं मेरे बच्चे किसके लिए अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी है? तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए अम्ल वर्षा के लिए जो उत्तरदायी गैस है कौन सी है, देखो आंसर, एक तुम बताओ एक मैं बताता हूं, कोई आंसर?
जल्दी। चलिए बहुत देर लग रही है, कुछ बच्चे जल्दी आंसर दे भी रहे हैं तो कुछ अभी सोच रहे हैं। तो ये मेरे बच्चे इसका नाम क्या है, इसको बोल सकते हैं sulphur dioxide gas, sulphur dioxide आपका गैस। दूसरा एक गैस और हो सकती है, कौन सा, NO2, जिसे मेरे बच्चे बोलते हैं nitrogen dioxide gas, nitrogen, nitrogen dioxide gas. तो यहां पे यदि बात की जाए 21 की यदि बात की जाए डी आंसर। अगला यदि बात की जाए question number 22, which of the following is assumed to be, assumed to be the most fundamental chemicals in chemical industries। यदि बात की जाए निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक, रसायन, रासायनिक उद्योगों में सबसे अधिक यदि बात की जाए ये यूज किया जाता है या सबसे ज्यादा जिसका इंपॉर्टेंस या महत्व है, इनमें से कौन सा हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 22, 22 नंबर का क्वेश्चन, इनमें से किस केमिकल या रसायन का सबसे ज्यादा केमिकल इंडस्ट्रीज या रासायनिक उद्योगों में सबसे ज्यादा भैया प्राथमिकता दी जाती है, सबकी सबसे ज्यादा उसकी रिक्वायरमेंट होती है। एक तो मेरे बच्चे यहाँ पे इनकम्प्लीट है एच टू सी ओ थ्री, इससे मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो क्या बोल सकते हैं, कार्बोनिक आपका एसिड या कार्बोनिक अम्ल बोल सकते हैं। ये मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो क्या है, नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक अम्ल। ये यदि बात की जाए तो जानते ही हो, फिर बता देता हूं कौन सा, सल्फ्यूरिक एसिड या सल्फ्यूरिक अम्ल। और ये HCl जिसे हम बोल सकते हैं क्या, हाइड्रो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या हाइड्रोक्लोरिक आपके कह सकते हैं अम्ल। तो यहाँ पे यदि बात की जाए सबसे ज्यादा यदि बात की जाए रिक्वायरमेंट होती है, सबसे ज्यादा यदि प्रायोरिटी होती है कि इसका रहना जरूरी है, ये कौन सा, H two S O four sulphuric acid. क्यों, इसका एक्सप्लोसिव या विस्फोटक बनाने में यूज होता है। दूसरा यदि बात की जाए फर्टिलाइजर्स बनाने में भी इसका आपका यूज होता है। साथ में ये जो, अ, जितने भी ऑटोमोबाइल्स हैं उनकी बैटरियों में भी यही एसिड होता है, ठीक है। लो भैया एक अगला question, the electrolyte employed in the car battery. तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए कार की बैटरी में कौन से इलेक्ट्रोलाइट्स का यूज होता है या इनमें से किस केमिकल का उपयोग कार के बैटरी में आपका किया जाता है।
इनमें से यदि बात की जाए किसका उपयोग कार की बैटरी में किया जाता है, जल्दी से बता दीजिए। बताइए, hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid, distilled water, किसका उपयोग यदि बात की जाए तो कार की बैटरियों में किया जाएगा। अब ये क्वेश्चन तो यार तुम गलत ना करोगे, अगर गलत करोगे तो बहुत पिटाई होगी, समझ जाओ। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए कार की बैटरी में आज ही बताया सल्फ्यूरिक एसिड का यूज होगा, फार्मूला होगा एस टू एस ओ फोर। अगला मेरे बच्चे, शर्करा और सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से निम्नलिखित में से कौन अपने शुद्ध रूप में प्राप्त होता है? मेरे बच्चे कह सकते हैं कि through the reaction of the sugar and sulphuric acid which of the following is obtain its pure form. इनमें से यदि बात की जाए कि क्या शुगर और सल्फ्यूरिक एसिड के रिएक्शन से कौन शुद्ध रूप में आपका प्राप्त होगा, क्वेश्चन नंबर आपके कह सकते हैं 24, 24 नंबर का क्वेश्चन। पानी, कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कोई आइडिया? चलिए मैं बता देता हूं मेरे बच्चे। यहां पे यदि बात की जाए तो क्या होगा, सिंपल सी बात है, यदि अभिक्रिया कराई जाएगी तो क्या होगा, ब्लैक कलर का एक सब्सटेंस आपको मिलेगा और वो कोई और नहीं होगा बल्कि उसमें यदि बात की जाए काफी हाई क्वांटिटी में कह सकते हैं कार्बन होगा, इसलिए कहेंगे प्योर फॉर्म में मिल जाएगा। ठीक है, आइए अगला, which of the following is the most reactive among the halogens. इन सभी कह सकते हैं हैलोजन समूह के जो भी तत्व यहाँ पे दिए गए इनमें सबसे ज्यादा यदि बात की जाए रिएक्टिव या सबसे ज्यादा कह सकते हैं, क्रियाशील कौन सा हो सकता है। ये एक बहुत ही बेहतरीन आपके कह सकते हैं क्वेश्चंस में से है, कौन सा सबसे ज्यादा रिएक्टिव। मैं तुम्हें हिंट दे देता हूं कि वो ये एलिमेंट कह सकते हैं हैलोजन परिवार के जितने भी सदस्य हैं इनमें सबसे स्मॉल या छोटा है, पर यह सबसे ज्यादा खुराफाती है और यह हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव भी है, बहुत ज्यादा विद्युत ऋणात्मक भी है ये, और ये कोई तत्व तो और कोई नहीं है बल्कि ये मेरे बच्चे एलिमेंट है फ्लोरीन, जिसका सिंबल है F। Question number 26, which of the following, which of the following noble gas does not exist in air? इनमें से कौन सी नोबल गैस जो है जो हमारी वायु में क्या होती है, मौजूद आपकी नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर 26, तो देखिए तो देखो भैया इनमें से कौन सी गैस आपकी कर सकते हैं एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट नहीं करती। तो मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं यहाँ पे कौन सी, हीलियम, नियॉन, ऑर्गन, रेडॉन। ये यदि बात की जाए तो noble gas does not exist, कौन सा होगा? ये थोड़ा सा आपके लिए क्या कर रहा हूं, होमवर्क दे रहा हूं। तो ये मेरे बच्चे होमवर्क आप सभी के लिए। तो मैं फिर से याद दिला देना चाहता हूं कि जो आपके 75% का ऑफर मिल रहा है जितने भी फ्लैट कोर्सेज पर 27 अक्टूबर को, इसको भैया छोड़िएगा नहीं, ठीक है ना। और आज के सेशन को यहीं खत्म करता हूं। सेशन को जितना ज्यादा हो सके लाइक और शेयर कर दीजिए, अच्छा लगा तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज के सेशन को यहीं खत्म करता हूं और ये क्वेश्चन आपको होमवर्क देता हूं, देख के आइएगा, ठीक है ना। तो जय हिंद, जय भारत।